हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ मोमी किंग एच टी ट्यूब के बारे में। इसके उपयोग और इसका उपयोग जो किया जाता है वो किस बीमारी में किया जाता है, आज मैं आपको सब ये आपको फुल डिटेल में बताने वाला हूँ, जो कि स्किन क्रीम है और ये आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल सकती है। वीडियो चालू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक देखें, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। आपको किसी भी मेडिसिन के बारे में या इंजेक्शन या ट्यूब के बारे में जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट्स बॉक्स में बता सकते हैं। मैं डॉक्टर सोनू कुमार आपको उसी प्रकार की वीडियो बनाता रहूँगा। आइए अब बात कर लेते हैं मोमी किंग एच टी ट्यूब के बारे में। यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल सकती है और इसको, इस ट्यूब का यूज़ जो किया जाता है वो किया जाता है जैसे कि आपके चेहरे पे कील मुहासे, दाग धब्बे या पिंपल्स हो जाते हैं, आपके चेहरे पे झाइयाँ पड़ जाती है, तो आप इस क्रीम का उस स्किन के लिए यूज कर सकते हैं, जिसकी प्राइस होती है एक सौ सतासी रुपये। यह आपको किसी भी मेडिकल स्टोर पर साठ से सत्तर रुपये में मिल सकती है, क्योंकि यह जेनरिक मेडिसिन है और ये बहुत ही सस्ती क्रीम आती है। मोमिकिंग एच टी ट्यूब का यूज जो किया जाता है वो किया जाता है जैसे कि लेडीज़ों के या फीमेल के जो चेहरे पे स्किन में इन्फेक्शन हो जाता है, चेहरे पर जैसे कि हल्की हल्की खाज लगने लगती है, रेडनेस हो जाती है या चेहरा काले काला पड़ने लगता है, पिंपल्स हो जाते हैं, दाग धब्बे हो जाते हैं या झाइयाँ हो जाती है, तो ये उन लेडीज़ों के लिए है या इन्हें मेल भी लगा सकते हैं। यह ट्यूब चेहरे के लाख सब में अच्छी ट्यूब है। अगर आप भी झाइयों से, पिंपल्स से या स्किन में जो इन्फेक्शन हो जाता है, आपके चेहरे चेहरे पर एलर्जी हो जाती है, तब भी आप मोमी किंग एच टी ट्यूब का यूज कर सकते हैं। यह पंद्रह ग्राम में आती है, जो कि काफ़ी बड़ी रहती है। अगर आप भी स्किन की दिक्कत से परेशान हैं या आपके चेहरे पर भी परेशानी रहती है तो आप इस ट्यूब का यूज कर सकते हैं। ये देखिए, ये कुछ इस प्रकार की अंदर से निकलती है और ये आपको पंद्रह ग्राम में किसी भी मेडिकल स्टोर पर आसानी से मिल सकती है। अगर आपके भी चेहरे पर झाइयाँ, धब्बे, पिंपल्स रहते हैं तो आप इसे अपने चेहरे पर लगा सकते हैं। यह इसका लगाने का जो तरीका है वो है आपको सोते समय आप हल्के गुनगुने पानी से अपने चेहरे को धो सकते हैं और फिर इसका यूज कर सकते हैं। अगर आप भी पिंपल्स या आपके चेहरे पे झाइयाँ हो जाती है तो आप इस ट्यूब का यूज कर सकते हैं।